Hello friends, welcome to Impexperts, the world of import and export, a part of Global Federation of Entrepreneurs. Friends, आज का जो हमारा सवाल पूछा है रफ़ीकुल इस्लाम जी ने पूछा है, सर हमको Export करना है, उसके लिए क्या-क्या करना पड़ेगा। वैसे ही मिलता जुलता सवाल एक हमारे व्यूअर्स हैं, उन्होंने पूछा है, दीप घोष जी ने, जो कि पूछते हैं, sir I am a job holder but I fully motivated, I want to do something for my country, can I do export import business, can I, uh, uh, can I give enough time to this field? Okay, उसी से मिलता जुलता एक और क्वेश्चन पूछा है चिराग जीवानी जी ने, how can I learn import export business? So, uh, Rafiqul ji, Deep ji और Chirag ji, thank you so much for asking the huge questions in the field of export and import. Uh, sir आप लोग को मैं बताना चाहूँगा कि Export Import बहुत सदियों से चला आ रहा है और बहुत सालों तक चलेगा, ये कभी बंद नहीं होने वाला है फील्ड ये। और आप ये Business मैं यूँ बोल सकता हूँ कि सिर्फ नॉलेज लेके ही उसको ग्रैब कर सकते हैं और उसके बाद में इसको इंप्लीमेंटेशन के लिए आप अपने पॉकेट से कैपिटल लगा सकेंगे। जब तक आप खुद कॉन्फिडेंट नहीं है, जब तक आप खुद कॉन्फिडेंट नहीं है, मैं बोलता हूं एक भी पैसा मत लगाओ, मैं बोलता हूं एक भी पैसा मत लगाओ, जस्ट उसका नॉलेज ग्रैब करो। जैसे आप फ्री होते हैं, घर जाते हैं, टीवी देखते हैं ना, क्यों देखते हैं सर? रिलैक्स होने के लिए देखते हैं ना। वैसे ही आप कहीं ना कहीं पे Job कर रहे होंगे, कोई Business कर रहे होंगे, तो कुछ एक न्यू एक्टिविटी लर्न करने के लिए वो आप Export Import में ले लीजिए, बहुत सारा नॉलेज मिलेगा सर, बहुत सारा। क्योंकि ये एक पूरा यूँ बोल सकता हूं कि बहुत बड़ा दलदल है, आप जितना इसके अंदर आप जाएंगे उतना ही गहराई में आप जाते रहेंगे, क्योंकि हर दिन इसके अंदर न्यू नोटिफिकेशंस आते रहते हैं, कुछ अपडेट आते रहते हैं गवर्नमेंट की तरफ से, तो वो आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको वेल प्रिपेयर होना पड़ेगा। अगर आप शुरुआत कर रहे हैं, अगर आप शुरुआत कर रहे हैं तो आपको मैं पांच छह पॉइंट्स, कुछ की पॉइंट्स बताऊंगा जिसके ऊपर आपको वर्कआउट करना है, ठीक है, विदाउट एनी कॉस्ट। उसके लिए आपको एक भी रुपया नहीं देना। सबसे पहले अगर मैं बात करता हूं कि रफीक जी ने, सर हमको Export Import Business करना है, उसके लिए क्या करना पड़ेगा? सर सबसे पहले आपको प्रोडक्ट ढूंढना पड़ेगा कि आपको क्या Export करना है, ठीक है। दूसरा सवाल जो दीप घोष जी ने पूछते हैं, sir export import business can I give enough time to this? Yes, if you can spare 1 hour a day, if you can spare a 1 hour a day, you can get a valuable knowledge on export import business. So it's not part कि आपको बहुत सारा टाइम देना है यहाँ पे, पहले उसका अंडरस्टैंडिंग लो तो सही कि किस तरह से उसको करना है।
किस तरह से उसको एग्जीक्यूशन करना है, किस तरह से उसको प्लानिंग करना है, that you have to decide first friends. अगर आप फ्रेंड्स कोई भी ट्रेडिशनल Business स्टार्ट करने जा रहे हैं, चलो मैं बात करता हूं, ये मैं मेरे बहुत सारे वेबिनार्स में भी कवर करता हूं कि अगर आप कोई भी ट्रेडिशनल Business स्टार्ट करेंगे so you have to put up a capital from your pocket, जिससे आपको मिनिमम बोल सकता हूं 2 से 5 लाख आपको पहले कैपिटल इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। उसके बाद में जो महीने का जो एक्सपेंडिचर आएगा, आपका रेंट हो गया, आपका इलेक्ट्रिसिटी हो गया, आपका मेंटेनेंस हो गया, आपका स्टाफ का खर्चा, वो सब कुछ मिला के भी आपको महीने का 20 से पच्चीस हजार रुपये कहीं नहीं जाएगा आफ्टर इन्वेस्टिंग 5 लाख रुपी। फिर भी उसके अंदर आपका श्योरिटी नहीं है कि आपका Business चलेगा ही चलेगा। सो, ये एक ऐसा Business है जो बोल सकते हैं कि बहुत सारे मिथ्स होते हैं कि डॉक्यूमेंटेशन नहीं आता है, मैं कैसे डॉक्यूमेंट बनाऊंगा, पेमेंट नहीं आता है। अगर फ्रेंड्स पेमेंट नहीं आ रहा होता तो आज की तारीख में हम 190 कंट्री को Export नहीं कर रहे होते, 7500 प्लस कमोडिटी हम Export नहीं कर रहे होते, Import जो है 6500 कमोडिटी हम Import नहीं कर रहे होते। आपको प्रॉपर चैनल समझना पड़ेगा। तो सबसे पहले ये 5-6 पॉइंट्स, फर्स्ट प्रोडक्ट, आप कौन सा प्रोडक्ट Export करना चाहते हैं उसके ऊपर एनालिसिस करिए। बट मेरे पास तो प्रोडक्ट ही नहीं है सर, मैं तो न्यू हूं। कोई बात नहीं, नज़दीक में तो कोई प्रोडक्ट होगा आपके, कोई मिल होगी, कोई फैक्ट्री होगा, कोई कल्टीवेशन होता होगा किसी का, आ, मतलब समझ लो आलू, प्याज, वेजिटेबल, फ्रूट्स कुछ तो उगता होगा आपके पास में, ब्यूटी प्रोडक्ट्स होंगे, कोई बड़ी-बड़ी सुपर मॉल्स होंगे। जो आपका सिटी या फिर आपकी जो स्टेट है वो किस चीज़ के लिए फेमस है पता करो, उसके ऊपर वर्कआउट करो। सबसे पहला प्रोडक्ट, प्रोडक्ट आपने सिलेक्ट करा, उसका नॉलेज लो। नॉलेज कहां से मिलेगा? आप सबसे बड़ा अलीबाबा को तो सभी लोग जानते होंगे, आई होप, राइट। अलीबाबा के ऊपर जाओ, आपका प्रोडक्ट वहां पे लिखो, आपका प्रोडक्ट लिखो, वहां पे बहुत सारे आपको इंटीग्रेशंस आएंगे, कोई भी एक पे क्लिक करो, क्लिक करो, प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन स्पेसिफिकेशंस में जाओ और वहां पर आप चेक कर पाओगे कि आपके प्रोडक्ट के लिए क्या-क्या चीजें जानना जरूरी है आपको। वो प्रोडक्ट आप लिखो, उसको समझो और वो प्रोडक्ट को लेकर या वो आप स्पेसिफिकेशंस को लेकर नियर बाय मैन्युफैक्चरर के पास जाओ जहां से आपको वो प्रोडक्ट प्रोक्योर करना है। ठीक है, जब आप वो प्रोडक्ट प्रोक्योर करेंगे वहां से तो आपको बहुत सारे प्रोबिंग्स भी करने रहेंगे अपने मैन्युफैक्चरर के साथ में, या फिर सप्लायर हो या फिर होलसेलर हो, इट्स डिपेंड ऑन दैट कि आप किसके साथ डील कर रहे हैं, तो वो आपका आएगा। तो first product, thereafter product knowledge. जब आपका प्रोडक्ट सिलेक्ट हो जाता है, आप प्लीज बोल सकते हैं, यूट्यूब में मेरे कमेंट कर सकते हैं, मैं आप लोग के लिए एक पर्टिकुलर स्पेशल वीडियो बना देता हूं उसके लिए कि आपका प्रोडक्ट कौन-कौन सी कंट्री में जा रहा है। तो मार्केट एनालिसिस जिसे हम बोलते हैं, तो वो आपको करना है। अगर आप उसके ऊपर भी वर्कआउट करेंगे, क्यों? क्योंकि अगर आपको वो प्रोडक्ट पता चल गया और वो नहीं पता है कि आपका मार्केट कौन सा है, तो फ्रेंड्स 230 प्लस कंट्रीज में आप बायर ढूंढते रहेंगे और नहीं मिलने वाला है, नहीं मिलने वाला है वो। तो पहले आपका प्रोडक्ट हो गया, तो उसके बाद में आपको मार्केट एनालिसिस करना है कि कौन से मार्केट में इसको भेजना है आपको, ठीक है। वो मार्केट एनालिसिस के लिए आप हमारे यूट्यूब वीडियो पे कमेंट कर सकते हैं। पॉसिबिलिटी ये हो सकता है कि हम शायद जो है वो लेट कमेंट कर पाएँ या लेट वीडियो बना पाएँ, तो प्लीज़ GFE एप्लीकेशन पे आप चैट बॉक्स में छोड़ दीजिए कि भाई मुझे ये प्रोडक्ट है, ये मेरा एच एस कोड है और इसके ऊपर मुझे एक यूट्यूब वीडियो चाहिए। We will make it for you sir, not a problem. So first product selection, product knowledge, market analysis. अब मार्केट एनालिसिस के बाद आता है कि आप अपना प्रोडक्ट डिस्प्ले कैसे करेंगे। डिस्प्ले बोले तो India में नहीं, आउट ऑफ India. आप मान लीजिए कि आपका जो टारगेट कंट्री है वो है इंडोनेशिया, तो इंडोनेशिया में आप आपका प्रोडक्ट डिस्प्ले कैसे करेंगे? बोले सर इस पे तो हमको मार्केटिंग करना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा, बिल्कुल से मार्केटिंग करना पड़ेगा। We are going with international marketing. तो आप जो भी आप मान लीजिए इंडोनेशिया, तो इंडोनेशिया का बी टू बी पोर्टल कौन कौन से वहां पे सबसे ज्यादा है, सबको पता है, पूरे वर्ल्ड में पता है, अलीबाबा को सब जानते हैं, वर्ल्ड वालों को भी पता है कि India में India मार्ट चलता है। क्यों? क्योंकि उनको यहाँ पे Business करना है, क्योंकि उन्होंने वहां पे एनालिसिस करा हुआ है। तो International Market, International Market के बाद आता है फाइंडिंग बायर्स। फाइंडिंग बायर्स के बाद में आपको आता है कि आप उसको पेमेंट टर्म्स क्या देंगे, आप पेमेंट टर्म्स क्या सिलेक्ट करेंगे, and thereafter it comes to documentation. तो ये कुछ पांच छह पॉइंट्स है जिसके ऊपर आपको वर्कआउट करना है फ्रेंड्स। अब आप बोलेंगे कि सर पेमेंट टर्म्स कौन सा रखेंगे, हम बायर कैसे ढूंढेंगे, तो फ्रेंड्स उसके लिए पूरे एक डिटेल वीडियोस हमने बनाए हुए हैं, आप उसको गो थ्रू करो। But yes, if you can spare 1 hour a day, you can start your export business. बहुत ईजी है। अगर आपको कुछ भी और भी डिफिकल्टी होती है या कुछ समझ में नहीं आ रहा है, रिक्वेस्ट GFE एप्लीकेशन डाउनलोड करिए, टोटली फ्री है। चैट बॉक्स में जाइए, नहीं समझ में आ रहा है पूछिए वहां पे questions, our team will get back to you कि उसके ऊपर आपको क्या आंसर दे रही है। ठीक है फ्रेंड्स, इसके अलावा और भी कोई questions please put up on the YouTube comment. Thank you so much friends.